गाड़ी शड़क पर चलती हुई आ रही होती है गाड़ी के हेडलाइट के अलावा वहां और कुछ भी देख पाना काफी मुश्किल होता है बहुत तेज बिली खड़क रही होती है कार के अंदर बैठा विद्युत बहुत नशे में होता है लीला कार ट्राइब करते रूँ उससे को सवाल पूछ रही होती है बताओ विद्युत क्या हुआ था दस साल पहले नशे की हालत मैं विद्युत लीला से कहता है करीब दस साल पहले की बात है मैं एमी, रिवांश, वासू, नताशा हम सब बहुत ही अच्छे दोस्त थे विद्ध लीला को 10 साल पहले हुई एक घटना बताना चालू करता है साल 2012 एक रात रिवांश को एक फोन कॉल आता है रिवांश अपने बैडरूम में सो रहा होता है वो फोन उठाता है वो फोन कॉल उसकी दोस्त नताशा का होता है और उसको एक दर्दनाक खबर मिलती है जो उसे जगजूर कर रख देती है नताशा उसे बताती है कि रिवांश मैं अपने शहर के जंगल के बीच यो बीच कुछ पुलिस वालों के साथ खड़ी हुई हूँ हमारे दोस्त वाशू का किसी ने मुर्डर कर दिया है तो जल्दी से यहां पहुँच रिवांश हां में उत्तर देता है और अपनी बीवी को बिना बताए उस जंगल की ओर अपनी बाइक लेकर चल पड़ता है और कुछ देर बाद उसी जगह पहुँच जाता है जहां वासू का मडर होता है वहां पुलिस वाले उससे कुछ पूशताश करते है और रिवांश को पता चलता है कि वहां उन्हें एक संदेश मिलता है जिसमें लिखा है तेरा रूप मैंने ले लिया मैं हूँ बहरूपिय पुलिस वाले इसका पता नहीं लगा पा रहे थे कि ये क्यों लिखा है और इसका क्या मतलब है मगर उस वक्त वहां मौजूद रिवांश और नताशा इस लाइन को सुनकर बहुत खबरा रहे थे उनके चेहरे के भाव बहुत रहसे में लग रहे थे ये इशारा कहीं उसके आने का तो नहीं किसके आने का और क्या इशारा मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि तुम क्या कह रही हो तुम जानते हो हमें किसके आने का डर है पागल हो गई हो क्या ऐसा कुछ भी नहीं है तुम वसू की मौत से घवरा गई हो इसलिए इस संदेश क वो उससे जोड़ कर देख रही हो। नताशा सहमी हुई बस उस संदेश की ओर ही देखे जा रही थी। थोड़ी देर बाद दोनों अपने घर आ जाते हैं। अगले दिन इस खबर के बारे में एमी को पता चलता है। एमी लंदन में रहने वाला व्यक्ति था। एमी अपनी कार लेकर वसू के घर उनके परिवार वालों से उसकी मौत का दुख बांटने जा रहा होता है। वो रास्ते में ही होता है। तब ही उसको नताशा का फोन आता है। वो फोन उठाता है। और दूसरी ओर से नताशा बोल पड़ती है। है भी? मैंने तुझे मना किया था ना कि इंदिया मत आना, मगर तुमने मेरी एक भी नहीं सुनी। असल में मुझे लगता है कि वो आ चुका है। कौन? वाशो की जहां मौत हुई थी, वहां से एक संदेश मिला था, जिसमें लिखा हुआ था। तेरा रूप मैंने ले लिया है। हूं मैं बहरूपिया। लेकिन मुझे ये सब पहले से ही पता था, पर क्या करूँ, हम पांचों ने अपना बच्पन साथ में बिताया है, अपने दोस्त की मौत से तूट सुका हूँ, अगर मौत आ भी गई तो चलेगा। हैमी, अपना खयाल रखना, हल विदा। हैमी और नताशा फोन पर बहुत देर बाते करते हैं, फिर दोनों फोन रख देते हैं, और कुछ देर बाद एमी को सामने विद्धुत खड़ा हुआ दिखाई देता है, एमी विद्धुत को देखकर बहुत खुश होता है, और उसे अंदर कार में बैठने के लिए कहता है, पर एमी को विद्युत कुछ बदला बदला सा दिखाई देता है उसे ऐसा लगता है कि विद्युत आधा जानवरों जैसा लग रहा था एमी विद्युत से बात करने की कोशिश कर रहा था पर विद्युत कोई जवाब नहीं दे रहा था एमी को लगता है कि वासू के जाने के सद्मे में होगा फिर थोड़ी तेर बाद विद्ध बोलता है कि तेरा रूप मैंने ले लिया हूं मैं बहरूपिया और जोर जोर से हसन लगता है एमी पीछे मुड़ता है तो देखता है कि वहाँ विद्ध नहीं बलके एक डरामना राक्षस होता है अब तक एमी समझ चुका था कि वो अब नहीं बचने वाला है उसका सामना एक शैतान से है जो किसी भी वक्त उसकी हत्या करने वाला है अब मौत एमी का इंतिजार कर रही थी और अगले पल उस राक्षस ने एमी का पीछे से गला दबाना चालू कर दिया एमी कार समझ नहीं पाया और एक पेड़ से जा टकराया अब उसकी आँखों के सामने काला अंधेरा चाने लगा था थोड़ी देर बाद एमी को होश आता है एमी अपने आप को कार ड्राइब करते हुए पाता है पर यह कैसे हो सकता था एमी तो उस पेड़ से टकरा चुका था क्या वो सब सपना था एमी फिर से अपनी कार चलाने में लग जाता है और थोड़ देर बाद एक अन्नोन नंबर से फोन आता है एमी फोन उठाता है और उसे एक डरावना सा रिप्लाई आता है तेरा रूप मैंने ले लिया मूं में वहरू पिया डरते हुए एमी शीशे में देखता है तो उसकी सांसे रुक सी जाती है उसके शरीर का खून पानी सा हो जाता है पीछे वही राक्षस था जो एमी की तरफ डरावनी तरह से देख रहा था इस वार एमी को पीछे से पकड़ लेता है और उसके खून को चूसने लगता है और एमी की मौत हो जाती है अगले दिन एमी की लाश उसके कार में मिलती है और उसके हाथ में लिखा होता है तेरा रूप मैंने ले लिया हूं में बहरू पिया फिर आगे क्या हुआ तुम्हारे साथ साथ रिवांश और नताशा भी बच गए? नहीं, रिवांश और नताशा भी इस घटना से बच नहीं सके, फिर आगे एमे की मौत के बाद तीनों दोस्त रिवांश और नताशा विद्युत बहुत डर चुके थे पता नहीं कौन सी शक्ति उन दोस्तों के पीछे पड़ चुकी थी उन एमे की मौत के बाद से अनजान लोगों से मिलना बंद कर दिया था और रात के बाद कभी बाहर नहीं निकलते थे रिवांश और नताशा को फोटोग्राफी का बहुत शौक था एक बार एक बहुत बड़ी कंपरी ने उन्हें अपने अगले प्रोजेक्ट के लिए सिलेक्ट कर लिया और रिवांश और नताशा को जंगल की रात का एक पोटो शूट करने का टेंडर दिया गया वो लोग उस दर के बाद भी मना भी नहीं कर सकते थे क्योंकि उन्हें वैसे भी ज्यादा कोई काम नहीं मिल रहा था इसके बाद उनका करियर चौपट हो सकता था दोनों अपने अपनी बाइक लेकर अपने घर की वर चल पड़े रिवांश बहुत तेजी से बाइक चला रहा था और उसके अपेक्षा नताशा बहुत दीरे दीरे बाइक चला रही थी उसका अंजाम नताशा को भुगतना पड़ा अचानक से नताशा के सामने एक काली बिल्ली आ जाती है जिसके आँखें सफेद रंकी थी और नताशा अपनी बाइक को किसी तरफ गिनने से बचा लेती है तब ही वो काली बिल्ली एक राक्षस का रूप ले लेती है और राक्षस डरावनी हसी हसते हुए कहता है तेरा रूप मैंने ले लिया हूँ मैं बहरू पिया इसके बाद एक जोरदार चीख के सार जंगल में फिर से एक दम से सन्नाट अचा जाता है उधर रिवांश अपनी बाइक को तेजी से भगा रहा था और उसकी नजर पीछे की तरफ पड़ती है उसके साथ चल रही नताशा वहाँ पास नहीं होती और रिवांश अपनी बाइक रोख कर पीछे देखता है तभी उसे एक गाड़ी के हेड़नाइट की रोशन नजर आती है उस बाइक को नताशा चला कर आ रही होती है उसे देखकर रिवांश बहुत खुश होता है और हाथ हिला कर नताशा को रुखने का इशारा करता है पर नताशा उससे कहती है के मेरा सामना उस राक्षस से हुआ था मैं किसी तरह बच कर आ गए पर मेरा कुछ सामान जैसा की जितनी हमने फोटोग्राफी की थी और कुछ वीडियो वही छूट गई है तो चल नहीं तो हम दोनों की जॉब चली जाएगी रिवांश नताशा की बाइक पर बैट कर उस जगे की ओर जाने लगता है जंगल की ओर जाते हुए रस्ते में उन्हें वही राक्षस दिखता है जिसे देख रिवांश कहता है नताशा जल्दी से बाइक की स्पीड बढ़ाओ हमें इस राक्षस से दूर जाना होगा जल्दी करो नताशा बाइक की रफता तेज कर लेती है और वो लोग वहां से दूर जाने लगते है और कुस दूर जाते ही वहां नताशा का बैग बढ़ा होता है वो देखो वो रहा मेरा बैग दोनों बैग के पास पहुंचते हैं रिवांश जब बैग को उठाता है तो उसे वहाँ एक लड़की जमीन पर लेटी हुई दिखाई देती है जिसका चेहरा नहीं दिख रहा होता है नताशा चल्दी से यहाँ हो नताशा उसके पास आती है और कहती है यह लड़की कौन है रिवांश इसे घुमा कर इसका चेहरा तो देखो वो एक लड़की की लाश थी जो कि और कोई नहीं नताशा की होती है रिवांश इससे पहले को समझ पाता पीछे से वो राक्षस जो नताशा का रूप लेकर आया था उस पर हमला कर देता है रिवांश उस राक्षस से बचने की कोशिश करता है उस पर कुछ पत्थर फेंकता है पर वो राक्षस रिवांश को नहीं छोड़ता और उसे मौद की घाट उतार देता है और बाइक की चलते हुई हैड लाइट भी अचानक से बंद हो जाती है अगले दिन रिवांश और नताशा दोनों की लाशे मिलती है और उनके हाथों पर लिखा होता है तेरा रूप मैंने ले लिया मैं बहरूप या वो राक्षस तुम लोगों को मार क्यों रहा था और इसके पीछे रहस्य क्या था बात तब की है जब हम पांचों दोस्त एक ही कॉलिज में पढ़ते थे हमें एक बाबा ने बताया था कि पास की नील पहाड़ियों के ऊपर एक बहरूपिया रहता है वो राक्षस जो खून पीता है और किसी का भी रूप ले सकता है तो हमने उसे मजाग में ले लिया मैं नहीं मानता कि ऐसा कुछ भी होता है हाँ यार सच में मुझे तो ये बाबा खुदी पागल वागल सा लग रहा है खून पीने वाला बहरूपिया उसी रात हम सब ने मिलकर उस पहाड़ी पर जाकर उस बहरूपियों को देखने का फैसला किया रात में जब हम सब वहाँ गए तो हमें पहाड़ी पर वैसा कुछ भी नहीं दिखा या महसूस हुआ जैसा कि उस बाबा ने बताया था हम सब अपने खून की कुछ बूंदें उस पहाड़ी पर गिरा कर आए जिसे उस राक्षस ने सूंग लिया और उसे हमारी गंधा आ गई तब से वो हमारे पीछे लगा है पर मैं बचकर मंबई आ गया तब ही विद्द के कान के पास एक हलकी सी आवाज आती है तेरा रूप मैंने ले लिया मूं में बहरूपिया जैसे विद्द गाड़ी के शीशे में देखता है तो वो देखता है ड्राइवर सीट पर बैठी हुई लीला रूप बदल कर उस राक्षस का रूप ले लेती है और लीला बहरूपिया में बदल जाती है तो अखरी था बस अब तेरा खूनी बीना बाकी रह गया था अगले दिन विद्द के लाश मिलती है और उसके हार पर लिखा होता है तेरा रूप मैंने ले लिया मूं में बहरूपिया बहरूपिया वो खौफनाक दरिंदा अगर किसी इनसान के खून के खुश्बूई से आ जाए तो ये उसका खून पी कर उसे मार देता है ये गलती इन पांचों दोस्तों ने की थी और इसका अंजाम इन लोगों को मिल भी गया उमीद है दोस्तों आपको आज की कहानी पसंद आई होगी ऐसी और हॉरर स्टोरीज के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन दबाना ना भूलें और अगर आप अपनी कहानी हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो हमें इमेल जरूर करें हमारी इमेल आइडी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है और हाँ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें थैंक यू